Hello students, welcome to my channel DN online academy. मेरे चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज जो वीडियो आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ ये पाठ्यक्रम के संबंध में टेगोर, gijubhai और gandhi जी के विचार हैं, जिस पर असाइनमेंट बनता है और इसका वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। चैनल पे जो लोग नए हैं चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लें। आपको B.Ed first semester to fourth semester सारी वीडियोस, सारे फाइलें वगैरह मेरे इस चैनल पर मिलेंगे। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट कर देते हैं। सैद्धांतिक पक्ष, पाठ्यक्रम को पहले समझने के लिए हम इसको अर्थ वगैरह देख लेंगे इसका। तो पाठ्यक्रम क्या है? किसी तरह की शिक्षा अथवा प्रशिक्षण के लिए निर्धारित विषयों, उपविषयों एवं संबंधित सामग्री की व्यवस्थित एवं सार रूप में प्रस्तुत हो पाठ्य विवरण कहलाता है। पाठ्य विवरण प्रायः किसी शिक्षा परिषद द्वारा निर्धारित किया जाता है अथवा किसी प्रधा प्राध्यापक द्वारा बनाया जाता है, जो उस विषय के शिक्षण की गुणवत्ता के लिए उत्तरदायी होता है। समुचित पाठ्य विवरण का शिक्षा में बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। पाठ्यक्रम का अर्थ, पाठ्यक्रम शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द कर्सर से हुई है। कर्सर का अर्थ दौड़ का मैदान। इस प्रकार पाठ्यक्रम बालक के लिए दौड़ में भाग लेने के समान है, जहां बालक शिक्षा के उद्देश्य को प्राप्त करने हेतु दौड़ में भाग लेता है। हार्नर के अनुसार हार्न के अनुसार पाठ्यक्रम वह है जो बालकों से पढ़ाया जाता है। यह शांतिपूर्ण पढ़ने या लिखने से अधिक है। इसमें उपयोग, व्यवसाय, ज्ञान ज्ञान ज्ञानोपार्जन पाठ्यक्रम की सहायता में इसमें उपयोग, व्यवसाय, ज्ञानोपार्जन, अभ्यास और क्रियाएं सम्मिलित हैं। डीवी के अनुसार सीखने का विषय या पाठ्यक्रम पदार्थों, विचारों एवं सिद्धांतों का चित्रण है, जो निरंतर उद्देश्यपूर्ण क्रियान्वेषण से साधन या बाधा के रूप में आ जाता है। कनिंघम के अनुसार पाठ्यक्रम कलाकार शिक्षक के हाथों में एक साधन है, जिससे वह अपनी सामग्री शिक्षार्थी को अपने आदर्श उद्देश्य के अनुसार अपनी चित्रशाला यानी विद्यालय में ढाल सके। फिर पाठ्यक्रम की आवश्यकता, पाठ्यक्रम के द्वारा ही स्पष्ट किया जाता है कि विद्यालय में विभिन्न स्तरों पर किस किस विषय का ज्ञान छात्रों को दिया जाएगा। इस प्रकार पाठ्यक्रम से पाठ्य सामग्री का निर्धारण होता है, जिससे शिक्षण प्रक्रिया को सुनियोजित करने में सहायता मिलती है। पाठ्यक्रम के निश्चित होने से अध्यापक को यह पता लगता है कि पूरे शिक्षण सत्र के दौरान उसे किस कक्षा विषय विशेष का को क्या और कितना पढ़ाना है। छात्रों को भी यह पता चलता है कि किस कक्षा में उन्हें पूरे शिक्षण सत्र के दौरान क्या-क्या पढ़ना व सीखना है।
वाह गाड़ी।
पाठ्यक्रम की सहायता से अध्यापक कक्षा शिक्षण के दौरान अपने शिक्षण लक्ष्य से नहीं भटकता है।
चार पाएगा।
पाठ्यक्रम की सहायता से अध्यापक कक्षा के छात्रों को योग, छात्रों की योग्यता का मूल्यांकन एक निश्चित समय के पश्चात कर सकता है। परीक्षण के प्रश्न पत्र का निर्माण करने हेतु पाठ्यक्रम एक मार्गदर्शक की भूमिका निभाता है। पाठ्यक्रम की सहायता से मुख्य अध्यापक या निरीक्षक अपने विद्यालय की शैक्षिक प्रगति का निरीक्षण कर सकते हैं। पाठ्यक्रम का उद्देश्य। पाठ्यक्रम के उद्देश्यों के निर्धारण के प्रमुख लक्ष्यों एवं उनकी उपयोगिता को निम्नलिखित रूप में प्रस्तुत किया गया है। शैक्षिक कार्यक्रमों की प्रकृति का निर्धारण होता है। शैक्षिक क्रियाओं को निश्चित दिशा मिलती है। शैक्षिक क्रियाओं को बल मिलता है। शैक्षिक निर्णय के लिए उचित निर्देश प्राप्त होते हैं। अधिगम अनुभव एवं मूल्यांकन का स्तरीकरण करने में सुविधा मिलती है। उपयुक्त अंतर्वस्तु के चयन में सुविधा होती है।
पेट।
पाठ्यक्रम की स्पष्टता एवं सार्थकता मिलती है। शैक्षिक विकास कार्यों को निर्देश मिलता है। अधिगम को कार्यात्मक बनाने में सहायता मिलती है। शैक्षिक प्रक्रिया के सुपरिभाषित किया जा सकता है। पाठ्यक्रम का महत्व। पाठ्यक्रम का निर्माण बहुत सोच चिंतन रखने वाले विद्वानों द्वारा ही करना चाहिए, क्योंकि विद्यालय की सभी शैक्षिक क्रियाएं पाठ्यक्रम पर ही आधारित होती हैं।
हाँ।
शिक्षा में निश्चित लक्ष्य की प्राप्ति। शिक्षा में किसी भी स्तर का पाठ्यक्रम कुछ लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए बनाया जाता है। यदि पाठ्यक्रम सुचारू रूप से पूरा करते हैं तो लक्ष्यों की प्राप्ति में सहायक होती है, अन्यथा विभिन्न विषयों के विभिन्न विषयों के शिक्षण और क्रियाओं के लक्ष्य की प्राप्ति।
इतनी तेज गाड़ी।
समाज द्वारा निश्चित शिक्षा के लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए किसी भी स्तर की पाठ्यचर्या में विषयों के शिक्षण और क्रियाओं के प्रशिक्षण के लक्ष्य निश्चित किए जाते हैं। शिक्षा के लिए पाठ्यपुस्तकों के निर्माण में सहायता। शिक्षा के किसी भी स्तर के आधार पर उस स्तर के किसी भी स्तर के किसी भी विषय के कौन कौन से प्रकरण पर कितना बल होगा, इसमें पाठ्यक्रम की सहायता ली जाती है। पाठ्यक्रम में शिक्षार्थी के सभी अनुभव जिन्हें वे कक्षा में, प्रयोगशाला में, खेल के मैदान में, पुस्तकालय में पाठ्येतर क्रियाओं द्वारा प्राप्त करता है, सम्मिलित होती हैं। पाठ्यक्रम की प्रकृति में शिक्षार्थी की ज्ञान वृद्धि हेतु नियोजित सभी परिस्थितियाँ तथा उन उचित क्रमबद्ध करने वाले सैद्धांतिक आधार सम्मिलित होते हैं।
gandhi जी का शैक्षिक दर्शन। पूरा नाम मोहनदास करमचंद gandhi, पत्नी कस्तूरबा माखन जी कपाड़िया, कस्तूरबा gandhi, पिता का नाम करमचंद gandhi, माता का नाम पुतलीबाई, जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर, जन्म स्थान गुजरात पोरबंदर शहर, शिक्षा बैरिस्टर, मृत्यु 30 जनवरी 1948। पाठ्यक्रम के संबंध में gandhi जी, टैगोर व gijubhai के विचार।
व्यवहारिक पक्ष।
gandhi जी के शिक्षा दर्शन के सिद्धांत, gandhi जी के शैक्षिक दर्शन। महात्मा gandhi का शिक्षा दर्शन मनुष्य के शरीर, मन तथा आत्मा का सर्वांगीण एवं सर्वोत्कृष्ट विकास में अभिप्रेरित है। महात्मा gandhi जी के अनुसार शिक्षा वह है जो बालक के शरीर, मन और आत्मा का विकास करे। gandhi जी मनुष्य जीवन का अंतिम उद्देश्य मुक्ति को मानते थे। मुक्ति से तात्पर्य शारीरिक, मानसिक, आर्थिक, राजनीतिक और आध्यात्मिकता से मानते थे। महात्मा gandhi जी ने शिक्षा को तीन आर और तीन एच की संज्ञा दी थी। तीन आर से आशय रीडिंग, राइटिंग, अर्थमेटिक या और तीन एच से उनका आशय था हैंड, हेड और हार्ट। gandhi जी के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य शारीरिक विकास। gandhi जी के शिक्षा दर्शन के अनुसार शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जिसमें बालक के शरीर का विकास होना चाहिए, क्योंकि उनके अनुसार स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण होता है। इसलिए सबसे पहले उन्होंने शारीरिक विकास पर बल दिया। मानसिक एवं बौद्धिक विकास। gandhi जी के अनुसार जिस प्रकार शारीरिक विकास के लिए शिशु को माँ के दूध की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार मानसिक विकास के लिए शिक्षा की आवश्यकता होती है।
किताब।
व्यक्तिगत एवं सामाजिक विकास। gandhi जी ने व्यक्तिगत समाज और राष्ट्र के विकास पर बल दिया। सामाजिक विकास से तात्पर्य मनुष्य को समाज में प्रेम और मानव मात्र की सेवा करने से ही आत्मिक विकास संभव है। सांस्कृतिक विकास। gandhi जी के अनुसार आत्मिक विकास के लिए संस्कृति के ज्ञान की आवश्यकता पर विशेष बल दिया जाना चाहिए।
मूस।
उनके अनुसार शिक्षा दर्शन में संस्कृति की अहम भूमिका होती है।
नैतिक एवं चारित्रिक विकास, gandhi जी ने शिक्षा के माध्यम से बालक में सत्य, अहिंसा, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह और निर्भरता आदि गुणों का विकास होना चाहिए ऐसा माना है। और व्यावसायिक विकास, gandhi जी आर्थिक विकास अभाव की मुक्ति के लिए व्यावसायिक शिक्षा पर बल देते थे और मनुष्य को आत्मनिर्भर बनना बनाना चाहते थे, इसलिए वे हस्तकला और उद्योग पर बल देते थे। आध्यात्मिक विकास, gandhi जी मनुष्य जीवन का अंतिम उद्देश्य मुक्ति, आत्मानुभूति व आत्मबोध मानते हैं। gandhi जी ने ज्ञान, कर्म, मुक्ति और योग पर समान बल दिया है। यह अहिंसा और सत्याग्रह के मूर्त रूप प्रदान करते हैं। पाठ्यक्रम निर्माण पर gandhi जी के विचार, gandhi जी ने बेसिक शिक्षा प्रणाली को जन्म दिया और इस शिक्षा प्रणाली को पाठ्यक्रम इस शिक्षा प्रणाली का पाठ्यक्रम छात्रों को आत्मनिर्भर बनाने वाला और इसके सर्वांगीण विकास उन्नति में योगदान देने वाला है। इसके उन्होंने उन्होंने किसी हस्तकार या दस्तकारी के माध्यम से शिक्षा देने के लिए कहा। gandhi जी ने अपने द्वारा निश्चित उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए निम्नलिखित पाठ्यचर्या प्रस्तुत की। हस्तकला एवं उद्योग, कताई बुनाई, बागवानी, कृषि, काष्ठकला, चर्म कार्य, पुस्तक कला, मिट्टी का काम, मछली पालन, गृह विज्ञान आदि। मातृभाषा हिंदुस्तानी, आजकल राष्ट्रभाषा हिंदी उनके लिए जिनकी मातृभाषा हिंदी नहीं है। व्यवहारिक गणित, अंक गणित, बीज गणित, रेखा गणित आदि। सामाजिक विज्ञान, इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र एवं समाज का अध्ययन। सामान्य विज्ञान, बागवानी, वनस्पति शास्त्र, रसायन शास्त्र तथा भौतिक विज्ञान और गृह विज्ञान। संगीत, चित्रकला, आचरण शिक्षा, नैतिक शिक्षा, समाज सेवा एवं अन्य कार्य। स्वास्थ्य विज्ञान, सफाई, व्यायाम एवं खेलकूद आदि।
Tat.
Rabindranath Tagore के अनुसार शिक्षा दर्शन। जन्म 17 मई 1861, पिता का नाम श्री रविंद्रनाथ टैगोर, माता का नाम श्रीमती शारदा देवी। जन्म स्थान कोलकाता के जोड़ासाको ठाकुरबाड़ी। धर्म हिंदू, राष्ट्रीयता भारतीय, भाषा की जानकारी बंगाली, इंग्लिश, उपाधि लेखक और चित्रकार। उपाधि लेखक और चित्रकार। प्रमुख रचना गीतांजलि। पुरस्कार नोबेल पुरस्कार।
मृत्यु सात अगस्त 1941। रविन्द्रनाथ टैगोर के अनुसार पाठ्यक्रम। टैगोर के शिक्षा दर्शन के सिद्धांत। रविन्द्रनाथ टैगोर के अनुसार शिक्षा दर्शन के आधारभूत सिद्धांत या आवश्यक तत्व निम्नलिखित हैं। छात्रों में संगीत, अभिनय एवं चित्रकला की योग्यताओं का विकास किया जाना चाहिए। छात्रों को भारतीय विचारधारा और भारतीय समाज की पृष्ठभूमि का स्पष्ट ज्ञान प्रदान किया जाना चाहिए। छात्रों को उत्तम मानसिक भोजन दिया जाना चाहिए जिससे उनका विकास विचारों के पर्यावरण में हो। छात्रों को नगर की गंदगी और अनैतिकता से दूर प्रकृति के घनिष्ठ संपर्क में रहकर शिक्षा दी जानी चाहिए। शिक्षा राष्ट्रीय होनी चाहिए और उसे भारत के अतीत एवं भविष्य का पूर्ण ध्यान रखना चाहिए। शिक्षा का समुदाय के जीवन से घनिष्ठ संबंध होना चाहिए। उस सजीव उसे सजीव और गतिशील होने के लिए व्यापक दृष्टिकोण रखना चाहिए। शिक्षा का माध्यम मातृभाषा होना चाहिए क्योंकि विदेशी भाषा द्वारा उन्नत मूल्यों को प्राप्त नहीं किया जा सकता। शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए व्यक्ति में सभी जन्मजात शक्तियों एवं उनके व्यक्तित्व का सर्वांगीण और समाज सामंजस्यपूर्ण विकास करना। जनसाधारण को शिक्षा देने के लिए देसी प्राथमिक विद्यालयों को पुनः जीवित करना चाहिए। यथासंभव शिक्षा विधि का आधार जीवन प्रकृति और समाज की वास्तविक परिस्थितियाँ होनी चाहिए। टैगोर के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य। यद्यपि रविन्द्रनाथ टैगोर ने शिक्षा के उद्देश्य को किसी भी स्थान पर पृथक रूप से चर्चा नहीं की है, तथापि उनके लेखों में शिक्षा के उद्देश्य से संबंधी उनके विचार प्राप्त होते हैं। उनके अनुसार शिक्षा के निम्न उद्देश्य हैं। शारीरिक विकास। टैगोर का विश्वास था कि यथा स्वास्थ्य मन के लिए स्वस्थ शरीर परम आवश्यक है। अतः उन्होंने इस बात पर बल दिया कि बालक का शारीरिक विकास करना शिक्षा का प्रथम उद्देश्य है। उनका कहना था कि शारीरिक विकास के लिए छोड़ देना चाहिए। शारीरिक विकास के लिए टैगोर ने पेड़ों पर चढ़ने, तालाबों में गोते खाने के साथ शैतानियाँ करके खेल कूद करने की बात कही। व्यायाम और पौष्टिक भोजन पर भी इन्होंने बल दिया। मानसिक विकास। टैगोर के अनुसार प्रत्यक्ष रूप से जीवित व्यक्ति को जानने का प्रयास करना ही सच्ची शिक्षा है।
Robot.
उनका विश्वास था कि मानसिक विकास तभी संभव है जब वास्तविक जीवन ही परिस्थितियों में प्रत्यक्ष रूप से ज्ञान प्राप्त किया जाए। इसके लिए बालक को प्राकृतिक क्रियाएं करने के लिए अधिक से अधिक अवसर मिलने चाहिए। नैतिक एवं आध्यात्मिक विकास। आदर्शवादी होने के नाते टैगोर ने इस पर बल दिया कि शिक्षा का उद्देश्य नैतिक और आध्यात्मिक विकास होना चाहिए। समस्त व्यक्तियों का विकास। टैगोर का ये मानना था कि बालक के अंदर सभी सुषुप्त शक्तियों का विकास करना शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है। टैगोर एक महान व्यक्तिवादी थे, अतः वे शक्ति के संपूर्ण विकास को विशेष महत्व देते थे। सामाजिक विकास सामाजिक विकास टैगोर व्यक्तिवादी होने के साथ साथ समाजवादी भी थे। वे जितना महत्व व्यक्ति और व्यक्तित्व के विकास को देते थे, उतना ही महत्व वे समाज और सामाजिकता का सेवा में भी देते थे। वे व्यक्ति की आध्यात्मिकता पूर्णता के लिए उसका सामाजिक विकास आवश्यक मानते थे। टैगोर के अनुसार पाठ्यक्रम। टैगोर पाठ्यक्रम को विस्तृत बनाने के पक्षधर थे। उनके अनुसार पाठ्यक्रम को इतना व्यापक होना चाहिए कि उनकी परिधि में बालक के जीवन के सभी पक्षों का विकास हो। अतः बालक को समुचित विकास के लिए क्रिया प्रधान पाठ्यक्रम का निर्माण होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि इन्होंने अपनी भाषा की संस्कृति के साथ साथ राष्ट्रीयता व अंतर्राष्ट्रीय महत्व की भाषा एवं संस्कृतियों के ज्ञान पर भी बल दिया। प्रकृति एवं ललित कलाओं को तो ये अत्यंत प्रेमी थे। इन्होंने यह भी स्पष्ट किया कि यह पाठ्यचर्या क्रिया बालक के विकास में बड़ा योगदान देती है, अतः खेलकूद और अभिनय आदि का पाठ्यक्रम में स्थान दिया जाए। पाठ्यक्रम निर्माण पर टैगोर के विचार। विषय मातृभाषा, संस्कृत, अंग्रेजी, इतिहास, भूगोल, प्राकृतिक अध्ययन, विज्ञान, कला और संगीत। उपयोगी वस्तुएं इसके अंतर्गत बागबानी, कृषि, क्षेत्रीय अध्ययन, ब्रह्मांड, विभिन्न वस्तुओं को संग्रह एवं प्रयोगशाला का कार्य। अन्य वस्तुएं खेलकूद, नाटक, संगीत, नृत्य, मौलिक रचना, ग्रंथ ग्रंथ और समाज संबंधी बातें। gijubhai का शैक्षिक दर्शन। gijubhai जन्म पंद्रह नवंबर अठारह सौ पचासी। gijubhai बधेक गुजराती भाषा के लेखक और महान शिक्षा शास्त्री थे। उनका पूरा नाम गिरजा शंकर भगवान जी बेधाक बधेक था। अपने प्रयोगों और अनुभवों के आधार पर उन्होंने अकल्पना किया था कि बच्चों के सही विकास के लिए उन्हें देश का उत्तम नागरिक बनाने के लिए किस प्रकार की शिक्षा देनी चाहिए और किस ढंग से देनी चाहिए। इस आधार पर उन्होंने बहुत सी बाल उपयोगी कहानियाँ लिखी। ये कहानियाँ बाल मन उनकी कल्पना की उड़ान। gijubhai के शिक्षा दर्शन के सिद्धांत। gijubhai शिक्षा को जीवन पर्यंत चलने वाली ऐसी क्रिया मानते थे जो व्यक्ति में स्वतः स्फूर्ति होती है, जिसके चलते व्यक्ति कुछ सीखने का प्रयास करता है। उनके अनुसार शिक्षा जीवनव्यापी क्रिया है। इस पद्धति का उद्गम हमारे भीतर से होता है। उद्गम का मूल है अंतरात्मा की भूख। कोई आदमी किसी को नहीं सिखा सकता। शिक्षा विकास है और विकास की आधारशिला है अनुभव। gijubhai ने तत्कालीन शिक्षा को जीवन से कटा हुआ अनुभव किया था कि शिक्षा और मानव जीवन का आपस में कोई संबंध नहीं है। वर्तमान की शिक्षा भी बालक के मस्तिष्क को सूचनाएं और पुस्तकीय जानकारी का तो भंडार बना देती हैं, परंतु बालक के हृदय को स्पर्श नहीं करती हैं।
शिक्षा कैसी होनी चाहिए, इस पर gijubhai स्पष्ट विचार था। हमें शिक्षा को वहीं से प्रारंभ करना है जहां से शिक्षार्थी को सर्वप्रथम आवश्यकता है। gijubhai उस शिक्षा को वास्तविक शिक्षा मानते थे जो स्वतंत्रता के माध्यम से बालक को सर्वांगीण विकास करे और इसलिए बनाए कि जी इस लायक उसे निर्भीक बनाए और जीवन की वर्तमान चुनौतियों का सामना करना सिखाए। gijubhai ने शिक्षा में स्वावलंबन और स्वतंत्रता को प्रमुखता दी है। gijubhai के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य। gijubhai शिक्षा के उद्देश्य में वैयक्तिक तथा सामाजिक उद्देश्यों के माध्यम मध्य संबंध स्थापित करते हैं। वो जीवन उपयोगी उद्देश्यों को महत्वपूर्ण मानते हैं। उनके अनुसार शिक्षा के उद्देश्य निम्नलिखित हैं: शारीरिक विकास, मानसिक विकास, बौद्धिक विकास, आत्मिक क्षमता का विकास करना, व्यावसायिक दक्षता में वृद्धि करना, सामुदायिक सहभागिता का विकास करना, राष्ट्रभक्त नागरिकों का विकास करना, समता व समानता का विकास करना, सृजनात्मक क्षमता एवं आत्म अभिव्यक्ति का विकास करना, स्वच्छता के प्रति जागरूकता उत्पन्न करना, चारित्रिक व सामाजिक मूल्यों का विकास करना। gijubhai के अनुसार पाठ्यक्रम। gijubhai के अनुसार पाठ्यक्रम में बालकों की रुचि, रुझान एवं आवश्यकताओं को ध्यान रखना जाना चाहिए। पाठ्यक्रम का विषय वस्तु एवं कार्यकलाप बालक की स्वाभाविक इच्छा तृप्ति में सहायक हो। पाठ्यक्रम क्रिया केंद्रित श्रम में आस्था उत्पन्न करने वाला हो, स्वावलंबी बनाने वाला हो और वैज्ञानिक बुद्धि उत्पन्न करने वाला हो। पाठ्यक्रम के संदर्भ में gandhi जी, टैगोर और gijubhai के विचार में समानताएं। पाठ्यक्रम के संबंध में gandhi जी, टैगोर, gijubhai ने समानताएं जो पाई।